एक वरुण गांधी का ट्वीट है, प्लीज प्ले करिएगा। ये ट्वीट देखिए, सेना और अर्धसैनिक बलों में भर्ती ना करने के कारण पांव में छाले, तीन साल से दौड़ रहे हैं युवा, हताश हैं, बढ़ती उम्र के कारण अयोग्य हो रहे हैं। इन युवाओं को आर्थिक तंगी से जूझना पड़ रहा है। राष्ट्र सेवा का संकल्प लेने वाले इन युवाओं की आवाज राष्ट्रवादी सरकार तक पहुंचानी चाहिए। प्रमुख साहब, ये ट्वीट देखा आपने? ये आप ही के हैं ना वरुण गांधी जी?
नहीं, देख बिल्कुल हमारे
आप कह रहे हैं आपने लोगों को पकड़ पकड़ के आपने लोगों को पकड़ पकड़ के नौकरी दी है, और ये तो ट्वीट करके कह रहे हैं वरुण गांधी तीन साल हो गए, बताइए युवा दौड़ रहे हैं, पांव में छाले हैं, आप कह रहे हैं इतना विकास किया हमने।
नहीं नहीं अच्छी बात, हमारी सरकार के हिस्सा होकर आम जन की बात उठा रहे हैं। और कोविड काल में तीन वर्षों का जन्म इन्होंने जिक्र किया, ढाई वर्ष खराब हो चुके हैं। और आगे सरकार रिपीट होती है, कोविड काल जैसी घटना नहीं घटती है तो निश्चित जो है वरुण जी की बात को भी सुना जाएगा और प्रयास किया जाएगा कि वह पूरा हो।
क्यों ढाई तीन साल में से घटना? प्रमुख साहब, तीन साल में से दो साल कोविड का जिक्र आपने किया, तीन साल में कोई चुनावी रैली नहीं हुई, प्रधानमंत्री ने कोई चुनावी रैली नहीं की, की कि नहीं की?
ठीक है, देखिए तिलक जी, जितना कोविड काल की बात आप कर रहे हो और हमने उसका पालन किया है, और जब जब चुनाव आयोग ने परमिशन दी है,
पालन किया है, आज भी हो रहा है चुनावी रैलियों में, चुनावी रैलियों में आज भी हो रहा है ना सर पालन। तो मैं आपसे वही पूछ रहा हूं, जब आप लोगों की चुनावी रैली हो सकती है तो इनकी परीक्षाएं क्यों नहीं हो सकती? क्यों सेना में भर्ती नहीं हो सकती? क्या गलत कह रहे हैं वरुण गांधी?
नहीं बिल्कुल हो बिल्कुल हो सकती है।
तो फिर आप आप कोरोना को बहाना क्यों बना रहे हैं?
बिल, नहीं बहाना नहीं बनाया मैंने, बहाना नहीं बनाया, मैंने तो आपको कारण बताया।
नहीं तो कारण तो मतलब आपको नौकरी देनी है तो कोरोना कारण है, आपको वोट मांगने हैं रैली में तो वो कारण नहीं है।
और किसी चीज की
तब रैली में जिंदाबाद के नारे लगेंगे, तब रैली होगी, भीड़ इकट्ठी करके लाओ और भीड़ दिखाओ किसके पास कितनी ज्यादा है, तब कोरोना नहीं आता आप लोगों को याद।
देखिए तिलक जी, देखिए एक चीज और एक चीज और गहनता से बता रहा हूं आपको, कोरोना को छोटा मत गिनिए, पूरे विश्व की कमर तोड़ चुका है। और ये जो नौकरी की बात है, ये राष्ट्र की बात कर रहे हैं, कोरोना वर्ल्ड की समस्या है, पूरी दुनिया की समस्या है।
ये वरुण गांधी का ट्वीट पढ़ा आपने, प्ले करिए दोबारा से, दोबारा से प्ले करिए। प्रमुख साहब क्या लिख रहे हैं वो दोबारा देखिए ना आप।
आप उस पर आप ट्वीट को ले जाकर इसे दुनिया का हिस्सा ना बनाएं।
मैं ट्वीट को मैं
कोरोना का मैंने कोई कमजोर कोई कमजोर उदाहरण नहीं दिया, मैं तथ्य के साथ बोला हूं।
ये ट्वीट गलत लिख रहे हैं वो, या तो आप बोलिए वरुण गांधी ने गलत लिखा, आप बोलिए वरुण गांधी ने गलत लिखा, सेना और अर्धसैनिक बलों में भर्ती ना आने के कारण, वो बता रहे हैं कि भर्ती नहीं की आपकी सरकार ने, पांव में छाले पड़ गए, तीन सालों से दौड़ रहे हैं युवा, वो बता रहे हैं आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं युवा, वो बता रहे हैं राष्ट्र सेवा का संकल्प लेने वाले, वो लिख रहे हैं, मैं वही पढ़ रहा हूं, राष्ट्र सेवा का संकल्प लेने वाले इन युवाओं की आवाज राष्ट्रवादी सरकार, वो लिख रहे हैं राष्ट्रवादी सरकार तक पहुंचनी चाहिए। ये आप ही के नेता लिख रहे हैं।
मैं तो शाबाशी दे रहा हूं और अच्छी बात है, और राष्ट्रवादी सरकार को गलत थोड़ी कह रहे हैं।
मैं आपसे वही तो कह रहा हूं सर, ये मतलब युवाओं को नौकरी नहीं देंगे, स्क्रीन पर लीजिए, स्क्रीन पर लीजिए प्रमुख साहब को, युवाओं को आप नौकरी नहीं देंगे, कौन से राष्ट्रवाद
साठ वर्षों में वरुण जी देखिए,
ये राष्ट्रवाद है, युवाओं को नौकरी ना मिले, सेना में भर्ती ना हो, युवाओं के पैरों पर छाले पड़ जाए, ये राष्ट्रवाद है आपका।
तिलक जी, एक चीज मैं मैं एक ही चीज मैं एक चीज और क्लियर कर रहा हूं। युवाओं को रोजगार दिया, युवाओं का सम्मान किया, युवाओं के लिए सब कुछ किया, लेकिन कोविड काल की जो बात की है मैंने मैंने फिर आपको दोहरा रहा हूं कि दो वर्ष जो हैं वो बड़े कीमती थे, और हमारे जो नेता हैं वरुण भाई, उन्होंने भी ढाई वर्ष का जिक्र किया है, उससे पहले का नहीं किया।
कीमती थे तभी चुनावी रैलियां हो रही थी। हाँ, तभी चुनावी रैलियां हो रही थी, तभी रैलियां हो रही थी, तभी चुनाव हो रहे थे।
अगर वो पांच वर्ष का करते शायद उसका हिसाब मांगते तो आपके लिए आसान होता।
अच्छा, आप
उन्होंने बड़े तरीके से मांगा, उनको भी पता है क्या मांग सकता हूं और क्या मांगना है।
आप मुझे ये आप मुझे ये समझा रहे हैं कि हमने मोदी जी का नमक खिलाया है लोगों को,
नहीं, मैंने नहीं कहा आपको, मोदी जी ने भी नहीं कहा।
नहीं कहा?
अगर किसी की भावना है और उसने अपनी भावना से अपनी बात प्रकट कर दी तो उसे मैं रोक भी नहीं सकता और मोदी जी भी नहीं रोक सकते।
अच्छा, हम्म।